Hello friends, welcome to Foodies by Neha. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ व्रत में बनने वाले आलू पराठे की एकदम परफेक्ट रेसिपी। जब भी हम व्रत में कुछ पराठे या पूड़ी बनाने का सोचते हैं तो वो साइड से फट जाते हैं, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगी सही तरीका आलू पराठा बनाने का, जो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बनेंगे और एकदम सॉफ्ट रहेंगे काफ़ी लंबे समय तक। अगर आपने एक बार इस तरह से आलू पराठे बना के व्रत में खाए दोस्तों, तो आप हमेशा यही बनाना पसंद करेंगे। इसको बनाने के दो या तीन खास टिप्स हैं जो आपके साथ मैं इस वीडियो में शेयर करूँगी, तो इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर करें। यहाँ दोस्तों मैंने एक मिक्सिंग बोल लिया है, इसमें मैं ऐड करूँगी डेढ़ कप जितना कुट्टू का आटा। आप इसकी जगह समक का आटा या फिर सिंगाड़े का आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ मैं डेढ़ कप जितना डाल दिया है और इसके साथ मैं डाल रही हूँ बाइंडिंग के लिए आलू। तो यहाँ मैंने दो बड़े साइज़ के आलू लिए थे जिनको बॉईल करके ग्रेट कर लिया है। ग्रेट करके डालना ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों, अगर आप इसको बड़े बड़े पीसेस में डालेंगे तो पराठे बनाते समय दिक्कत आएगी। साथ ही साथ मैं डाल रही हूँ दो चम्मच जितना मूंगफली का पाउडर और इसका और भी टेस्ट इन्हेंस करने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे काली मिर्च का पाउडर। तो यहाँ मैं एक चौथाई चम्मच जितना डाल रही हूँ और आधा चम्मच मैंने डाला है यहाँ पे हरी मिर्च अदरक का पेस्ट। और अब डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसके साथ ही मैं ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच जितना सेंधा नमक, जिसे व्रत का नमक भी कहा जाता है। अच्छे से हम आलू को पहले मिक्स करेंगे आटे के साथ में, क्योंकि ये जो आटा होता है दोस्तों ये ग्लूटेन फ्री होता है, तो इसको बनाने में काफ़ी दिक्कत आती है। लेकिन आप इसमें अगर आलू डालेंगे तो उससे एक अच्छी बाइंडिंग मिलेगी और आप इसको परफेक्टली बना पाएंगे। अगर आप आलू ऐड नहीं करना चाहते दोस्तों तो आप इसकी जगह शकरकंदी, जिसे स्वीट पटैटो भी कहते हैं, वो ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका हम एक सॉफ्ट सा डो बनाकर तैयार करेंगे। तो आटा जो है वो बहुत ज़्यादा आपको सॉफ्ट नहीं लगाना है, ना बहुत ज़्यादा कड़क, जैसे कि हम नॉर्मल रोटियों के लिए लगाते हैं, बस उसी तरह का हम इसका डो बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मैंने आटा गूँथ कर रेडी कर लिया है दोस्तों, और आइए अब इसके हम पराठे बनाते हैं। तो आपको एक छोटा सा पोर्शन आटे का ले लेना है इस तरीके से हाथ पे। तो जितना आप आलू का पराठा नॉर्मल साइज़ का बनाते हैं बस वैसे ले लें। और थोड़ा सा कुट्टू का आटा मैं इस तरह से ऊपर से स्प्रिंकल कर रही हूँ, जिससे कि जब हम बेलें इसको तो ये चकले पे चिपके नहीं। और सबसे इंपॉर्टेंट, आप एकदम से इसमें बेलन ना लगाएं, थोड़ा सा पहले हाथ से इस तरह से फैलाएं और फिर इसके बाद आप इसको बेलें। तो आप देख सकते हैं बेलते समय कहीं से बिल्कुल नहीं फट रहा है दोस्तों, और एकदम परफेक्टली हम इसको बना पाएंगे। तो देखिए पराठा बनाते समय दो बात का ध्यान रखना है दोस्तों। एक तो हमें आटा जो है थोड़ा सॉफ्ट गूँथना है, और दूसरी बात जब आप इसको बेलना स्टार्ट करें तो पहले हाथ से फैलाएं, फिर उसके बाद बेलन लगाएं और बिल्कुल हल्के हाथ से बेलें। अगर आप चाहते हैं और भी अच्छा शेप देना तो आप इस तरह से कटर से कट कर सकते हैं, तो और भी राउंड हो जाएगा। पर मुझे यहाँ ज़रूरत नहीं लग रही क्योंकि बहुत ही आराम से पराठा बेल गया है और निकालते समय भी बिल्कुल नहीं फट रहा है। तो यहाँ एक पराठा तो दोस्तों बनके तैयार हो गया है। देख ही सकते हैं आप, इसकी थिकनेस भी चेक कर सकते हैं।
अब हम इसको सेकेंगे। तवे को मैंने पहले से गर्म होने रख दिया था, फ्लेम स्लो है और हम पराठे को रखेंगे तवे के ऊपर और स्लो फ्लेम पर पहले हम इसको एक बार अच्छे से सिकने देंगे। तो इसको सिकने में एक से दो मिनट लगेगा और फिर हम इसको पलट देंगे। दोनों साइड अच्छे से सिक जाने के बाद हम फ्लेम को कर देंगे मीडियम और इस पर लगाएंगे हम घी। तो यहाँ मैं घी डाल रही हूँ एक चम्मच जितना ऊपर की लेयर पे, अच्छे से इस तरह से देखिए फैला रहे हैं। और इसको एक साइड लगाने के बाद अगेन हम पलट देंगे दोस्तों और दूसरी साइड भी इसमें घी लगाएंगे। आप देख सकते हैं पराठा जो है फूलने भी लगा है। तो देखिए बहुत इवनली पराठा बेला है, ना कोई परेशानी हुई ना कोई झंझट, आसानी से आपके एकदम फूले फूले पराठे बन जाएंगे इस तरीके से। यहाँ मैं दूसरी साइड भी लगा दिया है घी और इसको हम अच्छे से दबाते हुए सेकेंगे। तो आप इसको जितना भी सॉफ्ट या क्रिस्प सेकना चाहते हैं आप सेक सकते हैं। तो बस इस तरह से जेंटली प्रेस कर करके आप पराठे को दोनों साइड अच्छा सा सेक लें। तो आप व्रत में साबूदाना अगर खा के हो गए बोर, तो ये जो आटा है ये ईजी टू डाइजेस्ट होता है दोस्तों, तो उसको खाने से कोई प्रॉब्लम भी नहीं होती और पेट भी भर जाता है, तो काफ़ी लंबे समय तक भूख भी नहीं लगती। तो ये देखिए एक बढ़िया सा पराठा जो है वो सेक के तैयार हो गया है। मुझे थोड़ा क्रिस्पी पराठे आलू के पसंद है तो मैंने उसी तरीके से सेका है, आप इसको कम भी सेक सकते हैं। तो यहाँ एक पराठा जो है वो दोस्तों बन के तैयार हो गया है। इसी तरीके से मैं बाकी और भी सारे पराठे बनाकर तैयार कर लूँगी। तो यहाँ एक और पराठा मैंने बेल लिया है और इसको भी हम स्लो फ्लेम पर पहले सेकेंगे और फिर उसके बाद इसमें भी घी लगाकर दोनों साइड गोल्डन होने तक या जितना भी आप क्रिस्प पसंद करें उस हिसाब से सेक लें। तो है ना बहुत आसान आलू के पराठे बनाने का ये मेथड। तो आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपके जो पराठे हैं ना वो फटेंगे भी नहीं और बहुत झटपट से बना लेंगे ढेर सारे पराठे। तो है ना बहुत आसान इस तरह से आलू पराठे बनाना। तो व्रत में आप इस तरह के आलू पराठे ज़रूर बनाएं दोस्तों। रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगी। इससे पहले भी मैंने आपके साथ एक साबूदाने की रेसिपी शेयर करी थी जिसमें बिना भिगोए साबूदाने को आप बना सकते हैं। तो वो रेसिपी की लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, आप ज़रूर चेक करिएगा। और भी आगे वीडियो आप मेरे देख सकें इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें। Bye, take care.